नमस्कार कैसे हैं आप लोग मैं पंडित नरेंद्र पाधिया लाइव हिंदुस्तान के जोतिशे कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले हम लोग साथ अक्टूबर 2023 की ग्रह स्थित्री देखते हैं गुरू राहुमेश राशी में चंद्रमा और मंगल तुला राशी में और शनी कुम राशी में गोचर में रहेंगे इस समय शनी और गुरू दोनों ही वक्रीव्यति से चलता है राशी फल देखते हैं मेश राशी विवसायक सफलता मिलेगी भौतिक सुक सम्दा में प्रधी संभव है स्वास नरम गरम रहेगा प्रे प्रेम संतान अच्छा ब्यापार भी अच्छा हरी बस्तु पास रख मेथुन राशी मेथुन राशी सवहादपूर्ण जीवन बिताएंगे प्रेम संतान के भरभूर सहयोग मिलेंगे स्वास साथ देगा और ख्याती आपकी बढ़ेगी धनका आउक भी बढ़ेगा हरी बस लाल वस्तु पास रख करक राशी उर्जावान बने रहेंगे सायमकाल के बाद बहुत अच्छी इस्थिती हो जाएगी ज़र्वत के हिसाब से बच्छा बिचार आएंगे प्लस में एक सार्थक उर्जा का संचार होगा उर्जावान बने रहेंगे प्रेम संतान का भी प्रियापन या पुराने से थोड़ी अन्बन वाली इस्तती दिखाई पड़ी व्योसाइक सफलता मिलते रहेगी लाल वस्तु पास रहेगा चिंत्यकारी सुष्ट्री का स्रिजन होगा मन खिन रहेगा स्वास नरम गरम प्रेम संतान मध्यम व्यापात सही चलता रहेगा पील ज़िर्युजगार में तरक्की करेंगे स्वास अच्छा रहेगा प्रेम संतान भी अच्छा है व्यापार भी अच्छा है शरी देव को प्रणाम करते रहें व्रेश्यक्राशे परिस्थितिया धीरे धीरे अनुकूल होने लेगी सायम काल के बाद रुका हुआ कारी चल ब्यापार अच्छा रहेगा लाल बस्तु पास रखें मकरश जीवन साथे का भरपूर सहयोग मिलेगा आनंदायक जीवन गुजारेंगे नौकी चाकरी के इस्तती अच्छी रहेगी स्वास्त प्रेम ब्यापार अच्छा रहेगा चीव जी को प्रणाम करते रहें कुम्रश व प्रेम में तो तुमें में संभाव है बचों के सिहत पर ध्यान दे महत्वपूर्ण नेने थोड़ा रोब के रखें मांसिक स्वास्त गड़बड़ रहेगा स्वास्त भी गड़बड़ है व्यापार सही चलता रहेगा पीली बस तू पास रखें नौस्कार